अगर आप एक Google Pixel Lover है, तो एक बहुत अच्छा अपडेट है, Google ने 2024 का अपना एक बजट फोन लाँच किया है और ये फोन है Google Pixel 8 सिरीज का एक नया अड़न, Google Pixel 8a So इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उससे बताया था कि Google Pixel 8 में क्या-क्या नया मिलने माला है अब best part ये है कि Google Pixel 8 सिरीज काफी popular हुई थी जिसे last year Google ने launch किया था और Google ने अपने Pixel 8 सिरीज में सबसे पहले AI features को introduce किया था और वैसे ही कुछ AI features अब आप Google Pixel 8a में भी experience कर पाएंगे तो अच्छे चीज ये है कि ये phone फोन फाइनली इंडिया में launch हो चुका है और इसके साथ Google अपना एक upcoming event होस्ट करने वाला है 14 मे को जो कि 2024 का Google का सबसे बड़ा launch event होगा Google IEO तो पहले माना जा रहा था कि Google Pixel 8a को कंपनी अपने official event में launch करेगी लेकिन उससे पहले इस phone को इंडिया में launch कर दिया गया है और मैं आज आपको इस वीडियो में Google Pixel 8 के features और price के बारे में बताऊंगे So मैं सबसे पहले आपको यह बता रेती हूँ कि जो AI features जो AI features Google ने अपनी Pixel 8 series के साथ introduce किये थे वो features अब आप Google Pixel 8 में use तो करी पाएंगे साथ में इसमें एक नया add-on भी किया गया है जैसे Google का AI assistant है जिसे पहले Google Bart के नाम से जाना जाता था उसको अभी Google Gemini के नाम से जाना जाता है और इसका स्वाल अभी हम Google search तक ही कर पाते थे लेकिन Google Pixel 8a में आपको Google Gemini का एक inbuilt support दिया जाएगा साथ में circle to search feature जो काफी जादा trend किया था वो feature अब आपको इस budget phone में मिलेगा इसके अलावर और भी बहुत सारे AI features हैं जो आप इसमें use कर पाएंगे अब अच्छी बात यह है कि phone के जो pre-orders है वो start हो चुके है और sales start होगी May 14 से और इस phone को आप e-commerce platform flip card के ज़रे खरीद पाएगे so features बताने से पहले मैं इसका price reveal कर देती हूँ so इस phone को दो अलग-अलग variants में launch किया है जिसमें 128 GB वाला variant है इसका starting price है 52,999 और जो उसका दूसरा high-end variant है जिसमें 256 GB storage मिलता है उसका price है 59,999 हाला कि budget price तो नहीं है लेकिन Google Pixel 8 series का सबसे सस्ता variant आप मान सकते है so high variant जो है वो अप्रॉक 60,000 तक जाई रहा है और जो normal base variant है उसका price 53,000 तक है लेकिर अच्छे चीज यह है company बहुत सारे exchange offers, discount offers दे रहे हैं इसके बाद आप इसे और कम price में खरीद पाएगे अब एक सबसेच offer यह भी है कि अगर आप इस phone को pre-order करते हैं तो इसके साथ आपको Google Pixel birds जो की A series वाले birds हैं वो आप 999 price में खरीच सकते हैं मतलब अगर आपको phone को से pre-order करते हैं तब तक के लिए offer वालेड है तो हमेशा की तरह जो A series है उसमें compact display दिया जाता है तो इस बार भी Google Pixel 8a में 6.1 इंच का एक छोटा compact display दिया है जिसमें full HD plus resolution है और best part है कि यह OLED display है 120Hz का high refresh rate दिया है 2000 nits की peak brightness support मिलता है तो आउट डोर में बहुत अच्छा रहेगा आपको लोगके ल experience साथे यह Corning Gorilla Glass 3 से protected है अब जो design है इस बार design में थोड़े से company ने चेंज किया है गूगल ने इस बार थोड़ा सा new look दिया है इसमें जो आप फोन का back देखेंगी उसमें match finish दी गई है जैसे हमेशा से Google अपने फोन को aluminium frame के साथ design करती है तो वही इस बार भी Google Pixel 8 में देखा गया है जो कि फोन को बहुत जादा premium बनाता है अब इसमें दिया गया है Tensor G3 chipset जो कि Google का अपना flagship chipset है और इसमें Titan M2 security chip भी दी गई है तो इससे all better experience आपको मिलेगा अब जो मैं आपको बताने वाली हूँ है एक feature उस feature के साथ ये phone actually में बहुत अच्छा option हो सकता है आपके लिए जसे phone में Android 14 update है जो कि Google Pixel 8a के साथ ही introduced किया गया था लेकिन best part है कि Google ने claim किया है इस phone के साथ आपको 7 साल तक का security और Android update मिलता है मतलब 7 साल तक आपका phone brand new रहने वाल है तो जैसे 8 series के साथ launch के गया था live translate feature एक best take photo feature एक magic editor एक photo unblur feature तो इस तरीके के जो editing tools है वो सब आपको मिलेंगे एक better photography experience मिलेगा even जो real tone है उसको आप अपने साब से adjust कर सकते हैं अब एक ऐसा feature भी इस phone में introduce किया है जो कुछ time से अभी काफी ज्यादा trend में था तो गूगल ने pixel 8a series के साथ एक audio emoji feature को launch किया है तो यह जो audio emoji feature है इसका best part यह है कि यह feature अभी नया है और माना जा रहा था कि कुछ android phones में इसे introduce किया जाएगा तो गूगल pixel 8a के साथ इसे launch कर दिया गया है तो इस feature का use करके जैसे आप calling पर बात करते हैं और आपको कुछ reaction send करने है तो अब आप कुछ emojis के ज़री ऐसे reaction send कर पाएंगे और बैस पार है कि इसमें एक sound effect है तो जिससे आप बात कर रहे है और आपको दोनों को वो जो sound effects है वो सुनाई देंगे तो बहुत ही interesting और funny और ब IP67 की rating दी गई है तो IP67 एक अच्छे हासे high rating होती है तो एक waterproof phone है dust protected भी रहेगा तो बात कर लेते हैं battery features की phone में एक standard battery दी गई है इसमें 4404 mh तक की battery दी गई है और 18 watt का एक standard fast charging support मिलता है लेकिन Google Pixel phone है तो आपको अच्छा battery backup मिलेगा fast charging मिलेगी अलाकि जो Google है वो बहुत payments बनी रहे और जो phone है वो जादा heat ना करें इसके साथ आपको QI certified wireless charging support भी मिलता है अब आ जाते हैं camera features पर जिसके लिए Google Pixel phones जाने जाते हैं इसमें 64 MP का एक primary sensor दिया है जिसमें OI support मिलता है और 13 MP का एक ultra wide sensor है तो dual camera setup मिलता है और 13 MP का एक selfie camera मिलता है हालाकि Google camera features में बहुत जाद experiment नहीं करते हैं लेकित ये ये तो obvious है कि Google Pixel के phones में जो camera quality है वो top notch मिलती है best photography experience मिलता है जो कि actually में iPhone को compete करता है और iPhone को तक्कर देता है और इसे के साथ इसमें बहुत सारे और भी features है USB type C port मिलता है charging के लिए तो ये सारे जो features मैंने आपको बताए है ये है Google Pixel 8A features और sale जल्दी start ह होने वाली आप इसे pre-order कर सकते हैं तो अगर आप भी बहुत टाइम से वेट करें थे Google Pixel की A series का तो finally A series इंडिया में launch हो गई है तो आपको Google Pixel 8A का design कैसा लगा है features कैसे लगे और कौन सा feature आपको best लगा है आपको comment section में जरूर बता है साथी Google Pixel lovers के साथी वीडियो जरूर शेर